नमस्कार, आप देख रहे हैं nation India news, मैं चंद्रभूषण पांडे। आज मैं आया हूं पंडित राजाराम शास्त्री जी के यहाँ, क्योंकि आज Govardhan Pooja है और इसी के बारे में जानकारी लेने के लिए कि Govardhan Pooja क्यों मनाया जाता है। तो पंडित जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल पे।
धन्यवाद पांडे जी। मिशन इंडिया को बहुत बहुत बधाई, जो ऐसे धार्मिक चीज़ों के लिए ऐसा लोगों के लिए पूछा। तो ये जो अन्नकूट है या Govardhan Pooja जिसे हम कहते हैं, दिवाली के ठीक एक दिन पहले परिवा के दिन, शुक्ल पक्ष परिवा के दिन मनाया जाता है और बड़े हर्ष उल्लास से ज़्यादातर महिलाएं इसमें ज़्यादा भाग लेती हैं। ये अन्नकूट पहले तो ये मान्यता है कि फसल, ये जो इस पहले बरसात की फसल जो आती है, इस फसल के पहले अन्न को भगवान को अर्पित किया जाए, छप्पन प्रकार के व्यंजन बना करके। दूसरे ये है कि भागवत की कथाएं प्रसिद्ध हैं कि अन्नकूट के लिए तो इंद्र की पूजा होती थी, भगवान कृष्ण के जिद से गोवर्धन की पूजा की गई। और गोवर्धन की जब पूजा की गई इंद्र के अभिमान और मान मर्दन के लिए, तो इन इंद्र का अभिमान और मार मर्दन हुआ। आप लोग जानते भी हैं कि इंद्र नाराज होकर के सात दिन तक मूसलाधार वर्षा की। भगवान कृष्ण ने अपनी छोटी उंगली पर पूरे गोवर्धन को सात दिन तक ऊपर उठा करके पूरे ब्रजवासियों की रक्षा की। तभी से हर वर्ष दिवाली के ठीक एक दिन बाद शुक्ल पक्ष परिवा के दिन Govardhan Pooja और अन्नकूट का पर्व मनाया जा रहा है। पूरे भारतवर्ष में इसे बहुत हर्षोल्लास से मनाते हैं। ज़्यादातर पश्चिमी उत्तर प्रदेश में और हरियाणा और पंजाब के इलाकों में, राजस्थान और पश्चिमी मध्य प्रदेश में ज़बरदस्त त्यौहार ही मनाया जाता है। वैसे दिवाली पाँच दिन का त्यौहार है। धन त्रयोदशी से लेकर के हनुमान जयंती, दिवाली, अन्नकूट एवं भैया दूज। तो ये पाँच दिन के त्यौहार में सबसे महत्वपूर्ण त्यौहार दिवाली तो महत्वपूर्ण अपने में है ही, लेकिन फिर सनातन धर्मावलंबियों के लिए सबसे महत्वपूर्ण त्यौहार Govardhan Pooja और अन्नकूट है। जो Govardhan Pooja के बारे में आपने पूछा कि गोवर्धन की पूजा इसीलिए होती है इंद्र के अभिमान और मान मर्दन के लिए। जो ज़्यादा अभिमानी हो जाए उसके भगवान कृष्ण का द्वापर में, यद्यप पहले नहीं था, द्वापर के में ही जब कृष्ण का अवतार हुआ तब से Govardhan Pooja का प्रचलन हुआ। जिस दिन कार्तिक जो है परिवा के दिन ही भगवान ने उस गोवर्धन को दूज के दिन उठाया था। गोवर्धन की जब पूजा हुई तो दूज के दिन से बरसात हो गई। सात दिन तक भगवान उठाए रहे, नवमी आ गई, नवमी के दिन ही बरसात खत्म हुई। तो तभी से हर वर्ष Govardhan Pooja पूरे भारतवर्ष में प्रेम और हर्ष उल्लास से मनाया जा रहा है। ये कि ये धार्मिक मान्यता है। दूसरी ये धार्मिक मान्यता है कि किसानों से भी जुड़ा हुआ है। हम किसानों, कृषकों के जो प्रथम फसल आती है उसे भगवान को छप्पन प्रकार के व्यंजन बना करके अर्पित किया जाता है, जिसे अन्नकूट कहा जाता है। जी पांडे जी।
ये जो आप बता रहे हैं मतलब किसानों से जुड़ा हुआ है और किसान जो अन्न का वहाँ पे भोग लगाते हैं भगवान को, तो किसान से तो जुड़े हुए सभी लोग हैं, तो ये तो सभी का पर्व माना जाएगा।
जी, ये पूरे जो है भारतवर्ष में सभी का पर्व है, इसमें जाति और परंपरा की बात नहीं है, ये सभी का पर्व है, सभी लोग कृषक हैं। तो पहला अन्न जो हुआ, खेती का जो पहला अन्न पैदा हुआ, तो उसे हम अपने इष्ट को ही समर्पित करते हैं, इसलिए इसे अन्नकूट दिया गया। हमारे संतों ने इसे अन्नकूट कहते हैं, govardhan पूजा भी कहते हैं। अलग-अलग जगहों में अलग-अलग नामों से ये प्रचलित है। तो छप्पन प्रकार के व्यंजन बनते हैं, कहीं-कहीं 108 प्रकार के व्यंजन बनते हैं। हम पूजा, शाम की पूजा होती है, दिन भर आयोजन करेंगे, शाम के वक्त उन्हें वही व्यंजन चढ़ाएंगे, उसके बाद प्रसादी वितरण होगा। जी।
पंडित जी, ये bhai dooj जो मनाया जाता है ये किस लिए मनाया जाता है?
ऐसा है कि पांडे जी, जो bhai dooj है तो शुक्ल पक्ष कार्तिक द्वितीया के दिन मनाया जाता है। bhai dooj के दिन भाई अपने बहन के यहाँ जाता है, विवाहिता जो बहन है, बड़ी बहन, उसके हाथ से बनाया हुआ भोजन और वस्त्र इत्यादि प्राप्त करता है। वो चंदन लगा करके दीर्घ आयु और आरोग्यता का आशीर्वाद देती है। उसके जीवन में आने वाले समस्त, अ, जो है आपत्तियों को दूर करने के लिए ऐसी मान्यता है शास्त्र की और पौराणिक भी, वो उसके जीवन में जितनी अमंगल घटनाएं हैं उसको टालने के लिए बहन आशीर्वाद देती है और बहन का आशीर्वाद भाई को लगता है। ऐसे बहुत पौराणिक कथाएं भी आती हैं, इसलिए bhaidooj मनाया जाता है। साथ में ही इसे यमदूतिया भी कहते हैं। जो यमराज और यमुना जो बहन और भाई हैं, अगर कोई भाई अपनी बहन के साथ यमदूतिया के दिन जमुना का, जमुना महोत्सव जिसे कहा जाता है, दर्शन भी कर ले तो उसके जीवन में आने वाली अमंगल घटनाएं समाप्त हो जाती हैं। इसीलिए प्रसिद्ध है भैया दूज का पर्व भारतवर्ष में सनातन धर्म के लोग बड़े प्रेम और उल्लास से मनाते हैं।
ये हैं हमारे साथ पंडित राजाराम शास्त्री जी। आपने जो हमारे चैनल को समय दिया है और हमारे दर्शकों को आपने विधिवत समझाया है, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
ठीक है पांडे जी।
फिर मिलते हैं भक्ति भाव के अगले भाग में। इसी के साथ कैमरामैन जयवंत के साथ चंद्रभूषण पांडे, मिर्जापुर, उत्तर प्रदेश।